Hello everyone, welcome to Commerce Studies. आज हम इस वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि जो कॉर्पोरेट Financial Reporting है उसमें उससे रिलेटेड कौन-कौन से इश्यूज हैं। गाइज मुझे ना बहुत सारे स्टूडेंट की क्वेरी आई है कि मैम ये क्वेश्चन ना समझ नहीं आ रहा कि इसको कैसे लिखना है, और ये क्वेश्चन उन्होंने सभी, सभी स्टूडेंट्स ने चेक किया होगा कि लास्ट ईयर ये काफ़ी बार आया हुआ है, तो इस क्वेश्चन को हम कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो, अ, सबसे पहले क्या है कि ये क्वेश्चन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये क्वेश्चन आपको बुक में नहीं मिलेगा, और जो ये क्वेश्चन है वो इस तरीके से फ्रेम किया हुआ है कि, अ, पूरा एक तरह से I F R S का जो सब्जेक्ट है उसमें जो इश्यूज आते हैं उनके बारे में उन्होंने पूछा हुआ है हमसे। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कि जैसे ये कंपनी है, ये कंपनी की बिल्डिंग बनी हुई है, चेक कर लेना कैसी बनी हुई है कंपनी की बिल्डिंग। ये बिल्डिंग है कंपनी की और यहाँ पे स्टेक होल्डर्स हैं। अब कंपनी जो कंपनी है उसे अपने स्टेक होल्डर्स को अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंट करनी है, और स्टेक होल्डर्स जो हैं वो जो पर्सन आउटसाइडर जो कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कस्टमर है, गवर्नमेंट है, तो इनको कंपनी में इंटरेस्ट है तो वो स्टेटमेंट को समझना चाहते हैं। तो कहते हैं कई बार क्या है प्रॉब्लम आ जाती है कि इनको इनकी स्टेटमेंट समझ नहीं आती या फिर ये इनको प्रॉपरली प्रेजेंट नहीं कर पाते। तो ये क्या है, इश्यूज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं जब एक रिपोर्टिंग की जाती है। तो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है ना, वही सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है। कहते हैं हर एक पर्सन ये चाहता है, स्टेक होल्डर ये चाहता है कि उसे कंपनी से जो भी इन्फॉर्मेशन वो माँगता है बिल्कुल क्लियर इन्फॉर्मेशन उसे मिले, पर हर, हर एक कंपनी भी ये चाहती है कि वो क्लियर इन्फॉर्मेशन दे, बट कुछ सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि वो नहीं कर पाते, ठीक है। तो इस सिचुएशन में हम ये वाले पॉइंट्स लिखेंगे कि ये वाले इश्यूज आते हैं। सबसे पहले कौन सी इशू आता है, does not reflect the real view. Company जो, अ, कंपनी जो अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट देती है तो उसमें क्या होता है, वो अपने रियल व्यू को नहीं दिखाती है। अब देखो कोई पर्सन है, उसने अप-, उसे पता है कि सामने वाले पर्सन को मेरी कंपनी में इंटरेस्ट है, तो वो अपनी, अपना रियल व्यू कई बार वो नहीं दिखाता, कई बार उसे लॉस हो रहा होता है या कुछ हो रहा होता है तो वो मैनिपुलेशन करके दिखा देते हैं। तो ये सबसे बड़ी, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि हर बंदा, कोई बंदा ऐसा नहीं चाहता कि मेरी जो इमेज है वो ऐसी बने, ठीक है। तो कुछ रियल व्यू नहीं दिखा, दिखाते हैं, तो जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। Second point is sometime issues of comparison. जैसे कंपनी ने इसको अपनी स्टेटमेंट दे दी, ठीक है, इस वाले पर्सन को, ये वाला पर्सन रखते हैं, इसने मांगी थी सपोज, इस पर्स-, अ, कंपनी ने इस पर्सन को इन्फॉर्मेशन दे दी और ये पर्सन चाहता है कि मैं 2021 और 22 का कंपैरिजन कर लूँ, लेकिन कंपनी ने 2021 की इन्फॉर्मेशन दी है, तो इसके लिए कंपैरिजन करना टफ हो गया ना। तो कहते हैं हर एक कंपनी, अ, कंपैरिजन वाइज इन्फॉर्मेशन नहीं बनाती है, कई कंपनी नहीं बनाती है, तो ये कंपैरिजन करने में भी प्रॉब्लम आ जाती है। Next is financial reporting sometime problem, uh, create problem sometime regarding the calculation. अब देखो कुछ कैलकुलेशन को प्रॉपर नहीं बताते हैं कि जैसे सपोज करो इसने फिक्स एसेट ही सिर्फ देखने हैं, तो वो अल-, सारा कंबाइन करके देंगे ना, वो अलग से थोड़ी दिखाएँगे हर एक चीज़ को, तो उसे कुछ कुछ चीज़ों में प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो ये एक तरह से, अ, इशू है कि खुद को पर्सन को कैलकुलेशन जो है वो करनी पड़ती है। Next is failure to revise the procedures to, प्रिवेंट, ठीक है, कई बार क्या होता है कि हम प्रिवेंट डिस्क्रिपेंसीज, कई बार जो प्रॉब्लम्स आती हैं हम उनको सही करना या दोबारा से प्रेजेंट करने में हमें एक तरह से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि दोबारा से इस चीज़ को देना पड़ेगा, तो ये भी एक तरह से इशू है, ठीक है। Next is failure to calculate financial ratios. Some time उन्होंने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट इनको दे दी और इन्हें कौन सा रेशो कैलकुलेट करना आता है, तो इस तरह की प्रॉब्लम भी आ जाती है कि वो पर्सन को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाते, अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट दे देते हैं और रेशो कैलकुलेट करने के लिए बोल देते हैं। तो इस तरह की इतने फॉर्मूलाज होते हैं, इतनी सारी इन्फॉर्मेशन को वो कैसे कंक्रीट वे में फाइंड आउट करें, तो ये सबसे बड़ा इशू है। नेक्स्ट is forecasting करना डिफिकल्ट है। उन्होंने तो पास्ट इन्फॉर्मेशन दे दी, अब ये पर्सन के लिए फोरकास्ट करना कि फ्यूचर में ऐसा होगा या नहीं होगा, ये प्रॉब्लम आ जाती है। नेक्स्ट is window dressing. ये मैंने पहले ही बता दिया कि कोई भी कोई भी पर्सन हो, चाहे वो अपना, अगर उसे पता है कि सामने वाले पर्सन को मेरी कंपनी में इंटरेस्ट है, तो कोई भी पर्सन जो है विंडो ड्रेसिंग करके अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को प्रेजेंट कर सकता है, तो ये वाली प्रॉब्लम होगी। नेक्स्ट is auditing issue. कई बार ऑडिटिंग से रिलेटेड भी हमें बहुत सारे इशूज़ आ जाते हैं, तो उन इशूज़ को मैनेज करना हमारे लिए टफ हो जाता है, तो ये भी आप इश्यूज में ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट कहते हैं ग्लोबलाइजेशन हो गई है। ग्लोबलाइजेशन होने की वजह से क्या हो रहा है कि हमें फॉरेन लेवल पे डील करना पड़ता है, तो हर एक इन्फॉर्मेशन हम एक तरह से नहीं दे सकते, तो ये भी हमारे लिए प्रॉब्लम है। Next is ever changing technology. अब टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती है, कभी कुछ चेंज हो जाता है, तो हर बार नई नई चीज़ों की इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके लेके आना, अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को रिवाइज करके देना, ये सारी चीज़ें हैं जो एक तरह से इशू है हमारे लिए। Next is domination of management. कई बार जो है मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा डोमिनेशन होता है, मैनेजमेंट जैसे कहते हैं वो पर्सन को वैसे ही करना पड़ता है, तो कई बार जैसे विंडो ड्रेसिंग और ये मैनेजमेंट की गलत प्रैक्टिसेस की वजह से भी हमारा जो जो हम रिपोर्टिंग करते हैं वो सही नहीं हो पाती, ठीक है। तो अगर आपके पास कोई कंटेंट नहीं मिला आपको, तो आप पहले डिफाइन करोगे रिपोर्टिंग क्या होती है, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की टाइप्स की डायग्राम बना दो, ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं वो लिख दो, उसके बाद में कौन कौन से इशूज़ फेस करने पड़ते हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। I think आपको थोड़ी सी क्लैरिटी हुई होगी, और इसके अलावा अगर आपको कोई और हेल्प चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you everyone.